करण। अगली प्रतिभागी हैं Vidhi Dubey उड़ीसा से, जो महान युग पुरुष और राष्ट्रीय गौरव सरदार वल्लभ भाई पटेल पर अभिव्यक्ति अपनी पेश करेंगी।
यहाँ उपस्थित सभी सभाजनों को मेरा सादर नमस्कार। मैं Vidhi Dubey, झारसुगड़ा, उड़ीसा से कक्षा आठ की छात्रा हूँ। 31 अक्टूबर, यही वह दिन है जब आज से ठीक एक वर्ष पूर्व भारत में एक महान स्वतंत्रता सेनानी सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म गुजरात में हुआ था। वही सरदार पटेल जिन्हें पूरा देश लौह पुरुष के नाम से जानता है, जिन्होंने भारत के नवनिर्माण में एक सक्रिय भूमिका निभाई थी, एक स्वतंत्र और अखंड भारत का सपना संजोया था और ऑपरेशन पोलो एवं अपनी सूझबूझ से इसे साकार भी किया। महिला सशक्तिकरण के प्रति उनकी सकारात्मक सोच, अद्भुत प्रशासनिक क्षमता और अद्भुत दृढ़ निश्चय शक्ति से आज कोई भी अनजान नहीं है। सरदार पटेल संयम और धैर्य की प्रतिमूर्ति थे। वे हमेशा ही कहा करते थे कि मनुष्य को शांत रहना चाहिए, क्रोध नहीं करना चाहिए, क्योंकि शत्रु का लोहा भले ही गर्म हो जाए पर हथौड़ा तो ठंडा रहकर ही काम दे सकता है। शायद उनके इसी धैर्य और संयम ने भारत को एक स्वतंत्र राष्ट्र का दर्जा दिलाया। आज़ादी के वक्त भारत कई रियासतों में बटा हुआ था, परंतु सरदार पटेल ने इन पाँच सौ पैंसठ रियासतों को मिलाकर एक अखंड और एकल भारत का निर्माण किया। उन्होंने राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन, खेड़ा सत्याग्रह और बारदोली सत्याग्रह में भी किसान हितों का एकीकरण किया, जिसके कारण बारदोली की महिलाओं ने इन्हें सरदार की उपाधि दी, जिसका अर्थ है एक प्रमुख अथवा एक नेता। स्वतंत्र भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री और प्रथम गृह मंत्री अपने कर्तव्यों से भलीभांति परिचित थे और भारत की अखंडता और स्वतंत्रता के लिए अनवरत ही प्रयत्नशील रहा करते थे। उन्होंने भारत के लोगों से एक साथ एकजुट होकर एक अग्रणी भारत बनाने का अनुरोध किया था और उनकी यही विचारधारा आज भी आत्मनिर्भर भारत में परिलक्षित है, जो भारत को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास करती है। आज भ-, आज भले ही भारत विभिन्न भाषाओं, जाति और संप्रदायों का केंद्र है, परंतु यह भावनात्मक रूप से एक है। उनके स्वतंत्र भारत के सपने ने आज भारत को उस मुकाम पर पहुंचा दिया है जहां हर एक भारतीय अपने आप को गौरवान्वित महसूस करता है। इसी कारण उनके जन्म दिवस को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है।
आज भले ही वह हमारे बीच नहीं है, परंतु उनके व्यक्तित्व और विचार सदैव ही हमारी युवा पीढ़ी को नई दिशा प्रदान करते रहेंगे। अंत में मैं इन पंक्तियों के साथ अपने शब्दों को विराम देना चाहूँगी। ऋणी सदा रहेगा भारत सरदार तेरे बलिदान का, ऋणी सदा रहेगा भारत सरदार तेरे बलिदान का, टुकड़ा टुकड़ा जोड़कर तूने निर्माण किया अखंड हिंदुस्तान का, निर्माण किया अखंड हिंदुस्तान का। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद Vidhi Dubey. अब हम उच्च शिक्षा।